नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है civilplusit techno। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AutoCAD के बारे में। AutoCAD पे जब आप काम करते हैं तो आप कुछ कीज़ का यूज़ करते हैं। दोस्तों, आपके लिए मैंने आज पांच ऐसी कीज़ यूज़ डिसाइड की हैं। मैं बताऊंगा आपको पांच ऐसी कीज़ के बारे में जो कि आप हमेशा ड्राइंग बनाने में यूज़ करते हैं। दोस्तों, आज या तो हम किसी टेक्स्ट का साइज़ match कर सकते हैं या उसका किसी कलर का match कर सकते हैं। दोस्तों, एग्जाम्पल के लिए मैंने एक यहाँ पे लाइन ले ली है। इस लाइन को हम कलर से match करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पे टाइप करेंगे M A T C match property. ठीक है दोस्तों, match property टाइप करने के बाद में हम यहाँ पे एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद में हमें जाना है जिस भी ऑब्जेक्ट को हम match करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जिस ऑब्जेक्ट पे हमें जाना है हम उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप दोस्तों देख पा रहे हैं कि इसका कलर सेम हो गया है। तो यहाँ पे हमने ये इनको match कर लिया है। जैसी इसकी प्रॉपर्टी थी वैसे ही इसकी प्रॉपर्टी हो गई, तो इसको हो गया ये match property. ठीक है दोस्तों, अगली कमांड जो हमारे पास है दोस्तों वो है hatch. hatch के लिए दोस्तों हमें क्या करना है, हमें एक बॉक्स बनाना है। तो हम यहाँ पे जैसे कि रेक्टेंगल सर्च करेंगे दोस्तों। रेक्टेंगल टाइप करने के बाद यहाँ पे हम रेक्टेंगल बना लेते हैं। उसको हमें करना है hatch. hatch करने के लिए दोस्तों हमें यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा एच ए टी और फिर करना पड़ेगा एंटर। जब आप एच ए टी एंटर कर देंगे दोस्तों तो आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे यहाँ पे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं। आप यहाँ पे जो भी इसमें से डालना चाहते हैं वो आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे ब्रिक का डालूँगा। जब मैं इसमें ब्रिक का डालूँगा दोस्तों तो ये hatch हो जाएगा। उसके बाद आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद दोस्तों कुछ आपको ये इस तरह का दिखेगा। इसमें आपको अभी कुछ साफ दिख नहीं रहा। जैसे ही आप इसको जूम करेंगे, जूम करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें ये ब्रिक दिख रही है। इसका एक सोल्यूशन ये है कि दोस्तों आप उसको डबल क्लिक करना है। इसके ऊपर डबल क्लिक करने के बाद आपको इसका scale जो है वो यहाँ से बड़ा करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे scale इसका ट्वेंटी कर देता हूँ। ट्वेंटी करने के बाद आप दोस्तों देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो ये ब्रिक का साइज़ है वो बढ़ चुका है। ठीक है दोस्तों, तो ये हैचिंग है। जब भी हम कुछ भी यहाँ पे रिप्रेजेंट करने के लिए कि इसकी जगह पे क्या लगाया हुआ है, जैसे कि ये एक वॉल की तरह रिप्रेजेंट हो रहा है, तो यहाँ पे हमने उसकी हैचिंग की है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट कमांड जो हमारे पास है वो है हमारे पास scale की। दोस्तों scale की प्रॉपर्टी के लिए हमें क्या करना है, जैसे कि हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट है जो हमने अभी बनाया है। एक से जो ऑब्जेक्ट को हमें करना है scale, तो इसको हम पहले सबसे पहले मूव करेंगे।
दोस्तों scale Command यूज़ करने के लिए आपको टाइप करना है एस सी। जब आप दोस्तों एस सी यहाँ पे टाइप कर देंगे तो उसके बाद क्या करना है, आपको करना है ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट। उसके बाद आपको फिर से एक बार एंटर क्लिक करना है और जिस जगह से आपको इसको scale करना है आपको वो एक पोजीशन चेक करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको कितना इसको बड़ा करना है, इसका दो परसेंट बढ़ाना है, आपने दस परसेंट बनाना है, आपको वो सिर्फ यहाँ पे टाइप करना है। दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ पे इसका दस परसेंट बढ़ा रहा हूँ तो मैंने यहाँ पे टेन लिख के एंटर कर दिया। तो देखिए दोस्तों वो इतना बड़ा हो गया है, टेन टाइम उसका जो साइज़ था वो बढ़ चुका है। ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी scale प्रॉपर्टी। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट chamfer command. तो दोस्तों chamfer command के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लेना है एक रेक्टेंगल। तो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे आर ई सी और उसके बाद हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल बना लेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्या करना है, हमें टाइप करना है chamfer. Chamfer के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सी एच ए एम यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्या करना है, इस जिस जगह पे भी आपको यहाँ से सेंटर में आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और उसके बाद डिस्टेंस पे क्लिक करना है। डिस्टेंस दोस्तों आपको जिस तरह भी chamfer की लाइन जो बनानी है वो उसके लिए आपको करना है, वहाँ के लिए आपको डिस्टेंस देना पड़ेगा। पहला हमारा डिस्टेंस होगा यहाँ से, मैं दोस्तों यहाँ से दो फीट दे देता हूँ। उसके बाद सेकंड पॉइंट का भी हमें डिस्टेंस देना पड़ेगा, इस तरह भी मैं यहाँ पे दो फीट इसका डिस्टेंस देता हूँ। उसका दोस्तों हमें क्या करना है, उसके बाद हमें फर्स्ट लाइन को सिलेक्ट करना है और उसके बाद हमें दूसरी लाइन को सिलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे हमारा एज बन गया है। उसी तरह मैं फिर से chamfer यहाँ पे टाइप करता हूँ। Chamfer टाइप करने के बाद आपको दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे सेंटर में राइट क्लिक करनी है और डिस्टेंस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको जितना भी यहाँ पे चाहिए, मैं यहाँ पे दस फीट डिस्टेंस को वो जो कि है वो टाइप करता हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ से कितना कि आपको इसको एज में लाना है, आपको वहाँ पे भी मैं दस फीट यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसका दोस्तों आपको क्या करना है, फर्स्ट लाइन को और यहाँ पे सेकंड लाइन को सिलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा chamfer जो है वो काम कर गया है। ठीक है दोस्तों, होपफुली आपको chamfer समझ आ गया होगा। उसका दोस्तों हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट कमांड है वो है हमारी fillet command. उसके लिए भी हम क्या करते हैं, यहाँ पे लेते हैं एक रेक्टेंगल। उसके बाद हम यहाँ पे टाइप करेंगे एफ आई एल और ये हमारी fillet command आ जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पे एंटर करेंगे। Fillet के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको फर्स्ट कमांड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमें रेडियस का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे हमें यहाँ पे क्लिक करना है रेडियस पे और हमें यहाँ पे रेडियस देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे देता हूँ छः फीट का रेडियस। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमें दूसरी लाइन यहाँ पे सिलेक्ट जो है वो कर लेनी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो fillet था वो आ गया है। उसके साथ ही मैं फिर से आपको एक बार फिर से करके दिखा देता हूँ। fillet के लिए हम टाइप करेंगे F I double L enter. First line को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे रेडियस पे क्लिक करेंगे। रेडियस क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे रेडियस दे सकते हैं जितना भी आप देना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे दस फीट दे दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे सेकंड लाइन पे जो है वो क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी पांच कमांडें जो मैंने आज आपके लिए यूज़ की थी। होपफुली आपको ये समझ आ गई हो और ये आपके लिए हेल्पफुल हो आप जब भी कोई ड्राइंग बनाएंगे उसके लिए। दोस्तों, मैंने इसके रिगार्डिंग दो वीडियोज़ और बनाए हैं, उसमें मैंने कुछ commands मेंशन की हैं। अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो के लिए देखने के लिए आपका धन्यवाद। लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। अगर आप बेल का आइकन दबाएंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे नेक्स्ट जो भी वीडियो है वो आपको ईजिली सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे। Thank you.